आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा प्रश्न है कि निम्नलिखित यौगिकों के आईयूपैक में नाम बताइए। दोस्तों, हमें यहाँ पर एक श्रृंखला दी गई है, हमें इसका आईयूपीएसी में नाम बताना है कि इसका नाम क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं यहाँ पर इसकी संरचना का निर्माण कर लेता हूँ और उसके बाद देखेंगे कि यहाँ पर हमारा कौन सा क्रियात्मक समूह वाला संरचना बन रही है और साथ में यहाँ पर कार्बन की संख्या कितनी है, उसके आधार पर हम इसका नामकरण करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर जो हमें श्रृंखला दी गई है वो इस तरीके से दी गई है। इस कार्बन के साथ में तीन हाइड्रोजन इस तरीके से जुड़े हुए हैं, ठीक है। और दोस्तों अगला कार्बन जो है उसके साथ में दो हाइड्रोजन के परमाणु ऊपर की तरफ और एक दोस्तों नीचे की तरफ जुड़ा हुआ है। और दोस्तों अगला कार्बन के साथ में एक हाइड्रोजन नीचे की तरफ और यहाँ पर द्विबंध के साथ में क्या जुड़ा हुआ है, ओ समूह जुड़ा हुआ है, जो कि होता है हमारा ऑक्सीजन, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि ये श्रृंखला दोस्तों इस तरह से हमें दी गई है और इसका हमें क्या बताना है, आईयूपैक में नाम बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पर कार्बन की संख्या देख लेते हैं कि कार्बन की संख्या हमें कितनी यहाँ पर प्राप्त हो रही है, ठीक है। तो दोस्तों हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि यहाँ पर कार्बन की संख्या कितनी हो रही है, वो है तीन, एक दो तीन, जो कि एक सीधी श्रृंखला में है। तो यहाँ पर कार्बन की संख्या हमें तीन प्राप्त हो रही है, ठीक है। उसी तरह से दोस्तों यहाँ पर जो हमारा क्रियात्मक समूह कौन सा हो रहा है वो देख लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा जो क्रियात्मक समूह है वो हमारा कौन सा है, वो है दोस्तों हमारा सी एच ओ, जो कि होता है हमारा एल्डिहाइड का क्रियात्मक समूह, ठीक है। तो दोस्तों ये जो क्रियात्मक समूह है वो यहाँ पर बना हुआ है सी एच ओ, ठीक है। और ये इस तरह से होती है दोस्तों इसकी संरचना, ऑक्सीजन के साथ में द्विबंध के साथ कार्बन जुड़ा है और एकल बंध में हाइड्रोजन के साथ। तो ये होता है हमारा सी एच ओ क्रियात्मक समूह, जो कि हमारे एल्डिहाइड के लिए होता है, ठीक है। तो अब दोस्तों हम इसका आईयूपैक में नाम जानने की कोशिश करते हैं कि इसका नाम क्या होने वाला है। तो दोस्तों आईयूपैक में नाम जानने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि कार्बन की संख्या को नामांकित करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से दोस्तों हमारे क्रियात्मक समूह सबसे पहले है, तो ये हो जाएगा हमारा पहला कार्बन, ये हो जाएगा दूसरा, ये हो जाएगा तीसरा। तो दोस्तों तीन कार्बन के लिए क्या होता है, तीन कार्बन के लिए होता है दोस्तों प्रोपेन, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों हमारा प्रोप, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पर हमारा क्या है, सी एच ओ क्रियात्मक समूह है। तो दोस्तों हम जानते हैं कि सी एच ओ क्रियात्मक समूह के लिए हमारा जो प्रत्यय लगता है वो लगता है अल प्रत्यय, ठीक है, क्योंकि हमारे एल्डिहाइड को दिखाता है। तो दोस्तों हमारे जो प्रोपेन के नाम के अंत में जो लगेगा वो क्या लग जाएगा, अल लग जाएगा। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, सभी पे एकल बंध है, तो ये हो जाएगा हमारा प्रोपेनल, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि हमारी जो श्रृंखला दी गई थी इसका आईयूपैक में नाम क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा दोस्तों हमारा प्रोपेनल, ठीक है। और यही दोस्तों हमें प्रश्न में पूछा गया था, जो कि हमारा प्रश्न का उत्तर है। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको ये प्रश्न समझ आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज़्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।